Hello and welcome back friends. आज का वीडियो AsianaMarket के बारे में है, जहां से आप इंडियन आइटम्स की शॉपिंग कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, आज का ये जो वीडियो है वो थोड़ा स्पेशल है, क्योंकि अगर आप इंडिया में हो और यूएस या अदर फॉरेन कंट्रीज़ में आपके फ्रेंड्स या रिलेटिव हैं तो भी एक क्वेरी आपको आती है कि क्या आइटम्स यहाँ मिल जाते हैं और कहाँ पर मिलते हैं, या फिर आप इंडिया में हो लेकिन you are planning to come to the US और some other country, then also this video will be answers to all your questions. तो चलिए इसका एक क्विक टूर अभी देखते हैं। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ किस चीज़ का वेट कर रहे हो, अभी hit the like button, share with your friends and subscribe right now. So ये जो पर्टिकुलर स्टोर है वो AsianaMarket के नाम से जाना जाता है। यहाँ इंडियन प्रोडक्ट्स के अलावा अदर जो एशियन कंट्रीज़ हैं उनके भी प्रोडक्ट्स मिल जाते हैं। So this particular video is all about what Indian items you will get in this store. If you want, I will make another separate video for this complete store. So friends, जैसे ये एक पर्टिकुलर स्टोर है, similar to this other Indian stores भी होते हैं जहाँ पर हमें Indian grocery items, Indian vegetables या पूजा का जो मटेरियल होता है या कुछ टिपिकल इंडियन ब्यूटी प्रोडक्ट्स भी होते हैं, वो सब अवेलेबल हो जाते हैं। जैसे कि इस वीडियो में आप आपने अभी देखा कि यहाँ पतंजलि के भी सारे प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं और पूजा का जो आइटम जो भी होते हैं लाइक रोली, कुमकुम, हल्दी एंड दिया, घी और हवन सामग्री जो होती है, वो सारे आइटम्स हमें यहाँ पे मिल जाते हैं। डिफरेंट डिफरेंट सिटीज़ में ये जो इंडियन स्टोर्स होते हैं उनके नेम डिफरेंट होते हैं, बट एक कॉमन नेम अगर आपको किसी से पूछना है तो simply ask where is the Indian store, जहाँ पर जाके आपको बेसिक जो आइटम्स हैं वो मिल जाएंगे। And gradually you can explore what other stores are there. And आपको अगर कुछ पर्टिकुलर आइटम एक स्टोर पर नहीं मिलता है तो आप अदर स्टोर्स को विज़िट कर लीजिए। वहाँ पे आपको स्नैक्स uh, के जो आइटम्स होते हैं जैसे नमकीन, ड्राई समोसा है, आपके खाकरा, डिफरेंट डिफरेंट बिस्किट्स होते हैं, पापड़, ये सारे आइटम्स मिल जाते हैं। इवन जो डिफरेंट हम आटा या फ्लोर यूज़ करते हैं जैसे कि कुट्टू का आटा है या फिर रागनी रागी या नाचनी का आटा है, मल्टी ग्रेन जो हम आटा यूज़ करते हैं चपाती बनाने के लिए, वो सारा कुछ यहाँ अवेलेबल है। डिफरेंट टाइप के राइस अवेलेबल हैं यहाँ पे। तो जस्ट जाकर आपको एक्सप्लोर करना है और I think most of the things यहाँ पे अवेलेबल होती हैं। जो हम इंडियन वेजिटेबल्स यूज़ करते हैं, जैसे बैगन है या लौकी है, बॉटल गॉर्ड या करेले हैं, वो भी हमें इंडियन स्टोर पर जाके ही मिलते हैं बिकॉज़ जो यहाँ के लोकल स्टोर्स हैं जैसे वॉलमार्ट, फ्राइस, वहाँ पर आ, सारी इंडियन वेजिटेबल्स अवेलेबल नहीं होती हैं। तो हम वंस इन फिफ्टीन डेज़ और in a month when whenever you are planning to visit just go and buy those vegetables also from these stores. एक क्विक टिप ये है कि जो आइटम्स आपको इंडियन स्टोर के बाहर अवेलेबल हैं उनको इंडियन स्टोर से मत खरीदिए, क्योंकि वो आपको लिल बिट आपके पॉकेट पर एक्स्ट्रा ही जाने वाले हैं। तो जो स्पेसिफिक इंडियन आइटम्स हैं उन्हीं की शॉपिंग आप यहाँ से कीजिए। मैं almost three to four Indian stores को विज़िट कर चुकी हूँ। कुछ स्टोर्स छोटे होते हैं, कहीं पर डिस्काउंट ज़्यादा मिलता है, कहीं पर वैरायटी बहुत ज़्यादा होती है। So it all depends, so you need to keep exploring. So that's it about these stores जहाँ से हम इंडियन आइटम्स की शॉपिंग करते हैं। मैंने एक क्विक वीडियो बनाने की कोशिश की है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट सेक्शन में बताइए कि किस तरीके के वीडियो आप फ्यूचर में देखना चाहेंगे और इस वीडियो को आपके उन सभी फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए जो यूएस आने की प्लानिंग कर रहे हैं, और ये वीडियो उनके साथ में भी शेयर कीजिए जिनके बच्चे या जिनके रिलेटिव्स यहाँ पर रह रहे हैं, ताकि उनको एक रिलीफ होगा कि यस, आपके सारे जो रिलेटिव हैं उनको इंडिया से दूर जाकर Indian grocery, वेजिटेबल्स सब कुछ आराम से अवेलेबल हो रहा है। Thank you so much for watching this video. Bye bye.